विल्कम बेक टुमा यूटूब चैनल पेपर हैकर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोश्चन नमबर 14 जो कि आपका अगला कोश्चन है इससे पहले हमने एक से लेकर 13 तक सभी आपके लॉंग आंसर टैप कोश्चन हमने डिसकस कर लिए ठीक है लॉंग आंसर टैप कि उसका पाचन किस तरह से होता है की आपको बताना है एंजयम का पाचन कोश्चन है अ अधवा आप से तरह से मैं पुHN Google सकता का पाचान किसे प्रकार से करेंगे आज हम पढ़ेंगे कि पाचन क्रिया किसे कहते हैं और एंजाइम का पाचन क्रिया में क्या योगदान होता है ठीक है चलिए शुरू करते हैं पाचन क्रिया ये आपका फिक है पाचन या डाजेशन यह क्या होता है पाचन या डाजेशन यह किया किया एक सिक रिया है जिसके द्धुरा जंतु अपने भोजन है याणि कि जीव जंतु अपना भोजन खाते हैं जट़ेंगे क्वा estécómo हादे पदार्थों को कैसे थे होते हैं थोड़े पे आपके खादे-पदार्थ हो सकते हैं करको एंजाइम की कृया द्वारा ऐसे सूख्षम कड़ों में बदल देता है जिनका अवसू जिनका सोसर रक्त में हो सके ठीक है तो भई पाचन का काम क्या होता है यह एक आपकी ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा जो आपके का शोसड रक्त में हो सके ठीक है यानि कि जो आपके सुख्षम कड़ बनेंगे उनको बिलड का कर सके अब्जोर्ब कर सके या उनका बिलड द्वारा शोसड हो सके ठीक है जिस भाग में यह क्रिया होती है उसे आहार नाल कहते हैं यह कि आहार नाल में आपकी कुंसी पाचं क्रिया के हम यहाँ बात कर रहे है करा कार्वोहाइिटरेट प्रोटीन तथा बसा यếu तीन मुख्य भोज पदार्थ माने जाते हैं तो पार और फैटरेट्ट प्रोटीन और बसा जैसे थे कहते हैं यह तीनों बिन पाचक रसों के माध्यम से बोजन नली के बिभिन भागों में किया जाता है जो हम बोज़े पदार्थ खाते हैं इन सभी का पाचन ठीक है कि इनका पाचन जो हम खाते हैं ठीक है तो हमारे भोज़ पदार्थ होते क्या हैं कार्वो हैटेड प्रोटीन और बसा यह मुख्य आपके भोज़ पदार्थ होते हैं तो इनका ही पाचन बिभिन पाचक रसों द्वारा ठीक है अब जो आपके क्रिय से भोजन नली में बिभिन भागू में किया जाता है किसके द्वारा आपके एंजाम या विकर के द्वारा मुख रूप से पाचन मुख गोहा ठीक है पाचन कहा से शुरू हो जाता है आपका मुख गोहा यानकी औरल डाइजेशन उदर के होता है आपका गेस्ट्रिक डाइजेशन जिसे पेट में होता है तथा आत में होता है तो आपका जो पाचन होता है मुख रूप से आपको कहां कहां देखने को मिलता है आपके मुख गुहां में देखने को मिलेगा यानि कि हमारे मुख गुहां से ह की हमारा पाचन जो है शुरू हो जाता है उसके बाद हमारे उदर में जिससे हम पेट कहते हैं ठीक है वहाँ उसके बाद कहा जाता है finally आपका इंटिस टाइन यान और की आत में पहुँच जाता है जहां पूरी तरह से इसका जो है पाचन हो जाता है कार्वोहाइड्रेड ग्लूकूज जो आपका कार्वोहाइड्रेड होता है वो ग्लूकूज और आपका प्रोटीन प्रोटीन आपके अमाइनो एसिड में ठीक है कार्वोहाइड्रेड क्या बनाता है कार्वोहाइड्रेड ग्लूकूज ठीक है अब प्रोटीन अमाइनो से आपको instant energy मिलती है तो वो क्या होता है कार्भोहाइड़ेट ब्रेक हो जाता है किसमें गलुकोज में जिसे हमें instant energy मिल जाती है तो कार्भोहाइड़ेट गलुकोज में प्रोटीन आपका amino acid में और जो आपका fat होता है बसा वो किसमें बदल जाता है fatty acid और glycerol में break कर दिये ज चिनने mechanical reaction कहते हैं तथा आपका रासानिक क्रियां जिन्मेकल एंजयमेटिक reaction कहते हैं थे कंनको या एंजयमेटिक क्यूंकि जो अब क्रिया है यह आपकी उपस्तिती होती है किसकी उपस्तिती में भिकर की उपस्तिती में होती है इसलिए इनको एंजाय में यह पाचन किसमें और यह संटा है यहां से भोजन नली शुरू हो जाती है तो बोजन नली का प्रकार का पाचन होता एंट किसमें मुख में पाचन आपका दोनों प्रकार का पाचन पाचन पाय जाता है कौन कौन सा आपका बहुत तिक और रासायनिक कोल सा बहुत तिक ओर रासायनिक ठीक है Makenical digestion और आपका क्या हो था है Chemical या Enzymatic Dision तो पहली अगर हम बात करें कि जो मुख में होने वाला विभिन परकार के दाथ और चार पर आत पर चुटे चोटे चोटे टुक्डवों में तोड़ कर गप्रण पाउट करना जब चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटर पर यह कजाते दात बनाते हैं अब चोटे होटे चोटे कपड़ आप चोटे उनकर लगता है जीब भी इसमें सहच करते है योगदान जीब का भी रहता है मुखम लगां का या पूद př उसको इदर उदर पलटना ठीक है या गुमाना दूसरा आपका है रासायनिक पाचन ठीक है chemical digestion यह आपका क्या कहते हैं इसको enzymatic digestion के नाम से जानते हैं करें यह लार में उपस्तित किसमें सलाइवा में उपस्तित enzyme के द्वारा होता है अपनी जो लार में कुछ enzyme पाए जाते हैं उनके द्वारे यह आपका रासायनिक पाचन होता है तो बात करने यहां पर लार की तो यह निमन जोडे यह निमन तीन जोडे लार गरंथियों से निकलता है क्या आपका सलाइवा या लार ठीक है कहां से निकलता यह आपकी लार गरंथियां दे रखी है जिन से यह आपका लार जो है या सलाइवा जो है निकलता है ठीक है कौन-कौन से लार गरंथियां है यहां पर अगर हम बात करें पहला है आपका पैरोटिट क्या है आपका पैरोट्र जो है वो आपकी सबसे बड़ी लार गरंती है और इसका जो है प्लेस कहां पर होता यह आपके कान के नीचे होती है कान के नीचे करहें को है जबड Nut की तरह होता है और यह जबड़े के नीचे होती है ठीक है आकार आपका इसका वालणत के समान हो जागा और यह लेगी कहाँ आपको जबडे के नीचे आपको देखने को कहा जबड़े के थोड़ा सा नीचे यहां झाल जकूरhour आपको mamad फेसे रिखने का सsite करती है जानबात करें सब्लिंगुल होता है सब्लिंगुल और जीव के दोनों और आप को देखने को मिलेगी खीङ के दोनों और जीब के दोनों और नीचे आपको यहां पर जैसे यहां और यहां इस तरह जीब के दोनों और नीचे आपको देखने को मिलती है साइज में सबस्चे छोटी होती कौन सी तब लिंग्वल ग्लाइवा ग्लैण्ट्स्टिक तो यह हो गएबका लार ग्रंथियां जिनसे आपकी लार निकलती है अब हम बात करते है लार का संघठन विंग्वअ कन-कन से मिलकर बना होता है आपका लार निभी पदार्तों का गोलfonů रী मीडियंका खानेर आता है कर दोड़ ओसका किसके लिए लार के लिए ठीक है कि यह रहा है इसमें ही इन्टिस भेरीट कंपॉंड और स्वर्ट समें हो कि मिनरल साल्ट के यहां पर बात करें तो कौन-कौन से हो सकते हैं आपके सोडियम पोटेसियम क्लोरी साथ ही क्या होगा सलफेट फासफेट और कार्बॉनेट इसके आपको यहां पर क्या है लवड़ देखने को मिल जाएंगे ठीक है तो यह आपके खनेज लवड जो है लार म सिल्वार होती है उसका उसका जो प्रिक्रती है उसको क्या करते हैं यह सिल का अमने का नगट थी है इस पून का तो नियुटल करते हैं यह उसको कहां करते हैं हलका Engineering का Tech is ऑनार रिखने का काम करते हैं कौन आपके वजद 똑ётся त्षफ सलेशर हमें जिसे नियूशन कहते हैं सिलेश त्प्रेट का क्या करता है यह बनाई रखता है जो आको मौत दर ज Sigrid का मौत रखता है जिसे आपका चुक्ना बनाए रखता है यह है और टेश्व को सब्सक्राइब अर मस्टिए के कलता, मच टीकेसिज, डि ग्लूटेशन और आपका speaking ability को enhance करता है speaking ability को enhance करता है मतलब हमारे बोलने की छंता को ये बढ़ाता है जब बोलते-बोलते कभी मूह सूख जाता है तो हम इतने अच्छे से नहीं बोल पाते है तो ये काम किस का होता है आपका slaysm का होता है स्लेट में आपका जतना ज़्यादा सिक्लेट होगा हम उतनी ज्यादा आतानी से बोलते रहेंगे तो क्या करता है इस पीकिंग विटी को भी बढ़ाता है ठीक है से विकर की बात कर लें यहां पर तो कुछ बिकर भी आपके लार में पाये जाते हैं यह आपका टाइल नहां अ सबस्क्राइब करें आपका अर्ब लाइब को नाम ये नाम से जांगे और बहुत कम नातरा में आपको में माल्टे में बहुत है माट्व पाया जाता है डिया बी पर कुरां किस तरह से कर ते करते हैं तो यह एंजम पौनी से ट्रीराइड बहुंकर रिंखला affected या ठीकर जैसे आपका स्टार्च और ग्लाइकोजन पॉलिसेकराइड जैसे आपका स्टार्च हो गया और क्या हो गया आपका ग्लाइकोजन हो गया को डाइसेकराइड में हाइड्रोल हाइड्रोलाइज करता है यानि कि डाइसेकराइड में ये तोड़ देता या हाइड्रोलाइज कर देते हैं ठीक है तो यहां प पर हमने झ होता है तैलन नाम का झाल का इंजराब ले लिया जो कि satellite आप SNC जो कि प्राइस क्लस करना और मनें का यह सकता है कि या सकता है आपका स्टार्स हो हो सकता है और आपका हो सकता है और क्या हो सकता है और क्या हो सकता है आपका गलुकोज हो सकता है ठीक है माल्टोज और गलुकोज अभी जो आपका माल्टोज होता है ठीक है क्या होता है माल्टोज यह माल्टेज नामक एंजाइम द्वारा ठीक है यह जो माल्टेज है यह माल् मोनो-saccharide में convert कर दिया जाता है ठीक है तो समाझ आगे कहानी यहां से शुरूई थी हमारी polysaccharide polysaccharide को tylen नाम का enzyme ने क्या करा बहिए disaccharide बना दिया जो कि आपका क्या हो सकता है maltose और galactose अब यह maltose और galactose आपके disaccharide है यह maltage नाम का enzyme की उपस्तती में इसकी यह maltage है यह आपका क्या है enzyme है ठीक है क्या है enzyme है इसकी उपस्तती में यह दोनों क्या हो जाएंगे monosaccharide बन जाएंगे जो कि आपका glucose और fructose बन जागा क्या बन जागा glucose और fructose बन जागा ठीक है यह आपके तो कहाने जागी polysaccharide से monosaccharide तक की ठीक है इसमें दो एंजाय में यूज होंगे आपके टाइलेन और माल्टेज माल्टेज का काम क्या होगा बहुत माल्टेज क्या करेगा जो इनको बदल देगा किसमें गलुकोज और फ्रक्टोज में कनवर्ट कर देगा ठीक है कौन आपका माल्टेज और यादि भोजन अधिक देर तक मुह में रहता है तो माल्टेज की क्रिया द्वारा गलुकोज में बदल दिया जाता है अब देखो यहां पर क्या हुआ अगर जादे देर तक हमारे मुह में भोजन रहेगा तो यह प्रिकरिया आपकी यहां तक संपन हो जाएगे मुह में ठीक है यह पूरी प्रिकरिया आपकी यहां तक संपन हो जाएगी वरना कहां तक केवल इतना काम होता है मुह का ठीक है अगर हम जादा देर तक चवाते रहते हैं, जादा देर तक अपने मु में हम भोजन को रखते हैं, तो क्या करता है, जो ढाय चाइकराइड होता है, उनको भी आपका पहुचन कहते चबाती है नोगि तरह बना लेता है यहाप का घोल भी सब्सक्राइक है यानि कि हमारी जो अहार नाल होती है उसके दो आरा आपका कहा पहुच जाता उधर या पेट में पहुन जाता है मिया जटर यह पाचन क्या है आपका जथरी ओडिऑ इंगे उधिस्व commit अब बात करें कि पेट में आपका पाचन होगा प्स तरह से पाया कार्याझ में लόके करेंगे चैना तेजित करने पर शुरू होता है क्या होता है यह होता है मतलब आर पर और रासाइनक हो सकती है यह होती है य cream मैं ऩह ग्याग है आपके उदर में देखनेवको मिलते हैं tip typo गəshtring आсят इंहिंटक का निकलना यानी कि आन्य गश्ट्रीन हार्मों का इसको या जे जींटक करेंगा तब आपका गरे श्र dónde लगा ठीक है कब आपका जो गैस्ट्रीन हर्मोन और क्या करेगा गैस्ट्रीक ग्लैंड को उत्ते जित करेगा तब आकर से चोज़ाद है आप दोनों तो कईगा पाचन होता है तो पहले हम बात करते हैं असमेंरे पहुंचने पर फैलने और पहुंचने लगता है जिससे बोजन गैस्ट्रिक जूस के साथ अच्छी तरह मिल जाता है अब जो गैस्ट्रिक जूस बनाता आपका वो क्या करेगा बोजन के साथ में अच्छी तरह से ग्रंतिय क्या हुआ जाती में फार्तियों किया बात पहुआ जाता है इसमें क्यार कोष आं यह कैसे होती है एक कोश्र के ग्रंथियां इसमें आपकी पाई जाती है ओ झो गैस्टिक जूसका निरमान करती है जो क्या करते हैं गैस्टिक की लिसना निरमान होता है थिक है जूसकर इसमें एपिधिलीएं में इ 보시itious के ग्लैंट्स होती है गरन्थियं वो क्या करती है ょ气्य का निर्मार करते हैं फोग इनका अगर हम संग्फ़टर्ण की बात करें उसका क्या है काम को काम होता है द्वार्य तत्हां इनके मुखकाइर यह किसे द्वारा निकलते हैं पेराइटल सेस्ट ध्रक्रिण और त्येस्ट चिह इस प्लस-ट्रक्र मैनने प्रस और 550 दूसरात्तमों को मुलायं करना ठीक है क्या करता है फ़्र आपका कहला पीचiko A लिए बनाना दो से दो पॉइंट पांच ठीक है कौन बनाता है एंजायम को तेजित करना अब यह जो आपका करने लगता है कि लिए आपका तीसरा म Ste était आपका few call चेल से निकलता है और भोजन तथा उदर की दीवार दीवार को चिकना वनाया कारीय करता से निकलता है और काम क्या होता है बोजन तथा उदर की दीवार को चिकना बनाए रखना जिससे कि आपका बुझे नहीं वह आराम से नीचे जाता रहे अब हम बात कर लिते हैं पर आपका कि तरे दे रहा है गाना इस्ट्रियूशन किस तरह से होता है मियूकुस का डिश्टियूश्टिटिउश्न किस तरह से होता है एंजैम और एसिदसीटिटिंग त्रेस अच्छे तिश देत अब करो इसमें क्यों दिखाएगा और आपका एसेड़ सीटिटिंग स्टेस भी दिखाए ड़ी हें तो यह यह जो यह क्या है आपका गेस्ट्रिक गिलfive ग्रश्ट्र फिदे गेस्ट कर गरंथ क्या हुआ anist a यह ते ओम आप यह आपको दिखाई दे रहा कुछ इस तरह की सब्सक्राइब यह आपकी मुकस सेक्रेटिंग सेल्स और यह जो भाग है आपका यह क्या है आपका इसके बारे में बात कर रहे है इसके आपका दीवार है ठीक है अब इसमें यहां पर अगर हम बात करें तो इस तरह की जो सरचना आपको दिखाई दे रही है यह क्या हो जाएंगे आपकी मुकस सेक्रेटिंग सेल्स इनका काम होगा कि मुकस को सेक्रेट करना यह मुकस को प्रोवाइड कराना ठीक है उसके बाद आपको कुछ इस तरह की यहां पर सरचना यह दिखेंगी यह क्या होती है एंजायम सेक्रेटिंग सेल्स इनका काम होता कि एंजायम को प्रोवाइड क तरह को करना ऐंगा नॉखस डिखाई दे रहा कुछ इस तरह का पाझ आपका मुक्स सिंधम्स इंज्म्स इक टिंग और सब्सक्रींग ऑर Ya अब देखो यहां से चोटा सा अगर काट ले लिए इतना काट आपका ले लिए इसको हमने क्या करा बड़ा करके अगर देखा तो क्या पाया तो पाया यह आपकी कुछ इस तरह की भित्ती रहेगी और इसके अंदर जो आपका यह बना हुआ था इसमें गुछ इस तरह की सरचना और यह रहता है तो इसको हम कहते हैं इसके नदर जो आपकी भाईएंजॉड को क्याना लेकलस तडिक है इंट्रस औलयोर दे भी आपको सरचने कमीन वाइट इसकी जो वहारीं दीवार है यह होता है और यह आपका क्या जगाए और यह आपके यहां पर देखेंगे और यह हम कहते हैं यह आपका चोटे-छोटे निये रहे हैं हम बात करें पूरत आपका एंजाएंब यह Chief जेल द्वारा त्वारा निकलते और आपके तीन प्रकार के होते हैं कौन-गौन से पहला पेपसी नौजिन क्या है ? पेपसी नौजिन एंजाएंब यह इनक्टिव रूप में होते हैं जब पेपसिन नामक एँजर से निकलता है तो कैसा होता है इन्यक्टिव वह तहारी कड़ेग, सक्रिय य Зन प्लक्रिया आने पर सक्रिए हो जाता है अब ऑ्कल फ अमकर जी ड्म नामका इंजरेम निकला था चीफ वह थे या उनक्तिव था जैसे है के संतर्ग में आता है तो इह कार्य करने लगता है तो यह आगया पेप si n um और यह पर है a happens आयाँ यहाँ स्ट्पार में आएगा तो क्या करतेगा रेचिन मुझन से आपका य Jakeusz आपका क्या है अपने बना осьका है आपका यह तो बने सब्सक्राइब करोगे तो यह दुबारा से आपका यह बन जागा यहां पर हम बात कर लेते हैं इसका काम क्या होता है यह बड़े बड़े प्रोटीन कड़ों को अन्हाइड्रोलाइज करके चोटे कड़ों में रहा है ठीक है कोना आपका टरशन नाम का एंजायम देखो यहां पर कुछ इस तरह से कवर्णों कर रहा है यहां पर बल्क मींद कुछ चीज़ जहां अगर बलग आज़ा तो वहां एक जुंड़ टाइप या अधिक मात्राले चीज़ है तो प्रोटीन यहां पर कैसी है अधि प्रोटीन को प्रोटीन को प्रोटीन को प्रोटीन को फ्रोटीनन के अगर हम बात करें तो यह है इस्तंधारी जन्तूं में ही पाया जाता है केवल इतना याद रखना है जो आपका प्रोरेनिन होता है यह केवल इस्तंधारी जन्तूं में पाय जाता है और निसक्र अवस्था में निकलता है इसका सेक्रेशन भी तरह ग। अब नीसक्रेशन होता है यानि कि ईसका सेक्रेशन होता है दिर दीक्रेशन नहीं करता है तक बनाया जाए है थाए प्लस दोनों ही इसके थीलेसं में मदद करते हैं कौन-गौन एच पिलस और जो इनकि अपका बनाते ज़िए हैं यह इसकोico तो यह क्या करेगा रेनिन बना देगा और कैसा बनाएगा आपका सक्क्री यानि कि अभी यह कैसा हो गया आपका एक्टिव हो गया और यह कारिये रूपर रूप से अब आपका करेगा ठीक है कि लेड़न के कुछ फंक्शन है कुछ कारिया है उनको देखते हैं कह रहा है यह मिल्क के प्रोटीन भाग कैसी नोजन मिल्क का जो प्रोटीन भाग होता है वह क्या होता आपका कैसी नोजन ठीक है कैसी नोजन को तोड़कर कैसीन में कैसीन को अलग करता है ठीक है जो आपका मिलक का जो प्रोटीन युक तो भाग होता है यहां पर प्रोटीन आपका ज्यादा पाया जाता है उस भाग को हम कहते हैं कैसीनोजन क्या कहते हैं कैसीनोजन ठीक है जिसको तोड़कर कौन तोड़ता भी आपका रेनिन इसको कैसी नोजन को क्या आएगा आपका रेनिन अब क्या कर देगा ये कैसी नोजन को तोड़कर किसमें कनवर्ट कर देगा आपका कैसीन में ठीक है कैसी नामक प्रोटीन बना देगा कैसी नामक प्रोटीन बना देगा कौन आपका रेनिन, ठीक है, रेनिन का काम क्या होता है, जो आपका, बिलक का प्रोटीन का भाग होता है, उसको किसमें बदलना, प्रोटीन में बदलना, ठीक है, कैसी नामक प्रोटीन में बदलना, अब देखो, कैसी नोजन प्लस रेनिन, ठीक है, क्या है, आपका कैसी नोजन के साथ में प्रोटीन में बदल देगा यह आपका प्रोटीन बन जागा कि यह आपका बेवन जागा क्या होता जैसे मतलब जो आपका मिल्क था उसका प्रोटीन बन दिया बागी बचा हुआ यह भाग रहे गाए ठीक है यह पानी और जलका वाट यह वाट यह मिक्सर टिक है यह कैसा होता पूरी तरह से तरल नहीं होता है तोड़ा गाडा होता है इसलिए स्पराइब सेमें सॉल एठीक अब यह आपका कैसीन प्रोटीन यह आपका कैसियम आयन के संपर्वत में जाता तो क्या बना लेता है यह थिक जो क्या कर लेता यह तो यह यहां पर आप चैनल काम में कंवर्ड करना थिक है तो यह रहे अब काम क्या होगा इसका रेन का काम क्या रगागा यह दूद्ध से प्रोटीन के बहा को अलग कर देता है और क्या करता है और क्या करता है प्रोटीन का पाचन कैसे होगा इसके लिए क्या करता है तो प्लब्द कराता है तो बहुत थोड़ा प्रभाव उपाता है पूरी तरह से अपना प्रभाव नहीं छोड़ पाते भोजन पर कह compliment कर vitat यह हैं पहुझन के इसाथ मिलकर आतों में पहुझता था उदर में तो कम प्रवा होता लेकिन क्या करता है भोजन चेसाथ मिलकर कहा पहुंच जाता है पहुंच जाता कर रहा ह्लें के साथ में Mark करता है यह प्यक्तिन के साथ में क्या करता है लोकलाइज रहता है लोकलाइज मतलब कभी होना कभी नहीं होना ठीक है कभी होना कभी नहीं होना ठीक है तो इसको कहते है लोकलाइज ठीक है लोकलाइज कभी आपको देखेगा और कभी आपको नहीं देखेगा चलता रहता है अ सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था मुख में पाचन ठीक है उसके बाद हमने क्या पढ़ा था उदर में पाचन अब क्या हुदर में अदर में प्रिव itution करता हुद़स से होगा यहां पर में नहीं और इस जपनाट पे च्छोटी आत का पहले संतर उसमें प्रिवेश करता है आपका भोजन अ होता है तो पर रादान कर दTalk के उनके रस आकर वह जर्म में मुलनाय ठीक है चोटी का, जो अगर सरह होता है जब उसमें वह जो नीइंग बहसं करता है तो लीवर और पहन क्रियास के जो रस होते हैं वह आकर वह जंब आपके मिल जाते करना और यह आपका दो पदार्वार्थों का बना होता है तो यह माध्यम का पिएच बढ़ाकर साथ याा अठ कर देता होता है आपको जो बाइल साल्ट होता है इसका काम क्या होता है कि जो माध्य में आपका मीडियम है उसका प्येच मानस साथ से कितना कर देता है आठ यानिकी बेसिक कर देता है यह प्येच इंटेश्टाइनल एंजाइम के लिए उप्यूक्त होता है किसके लिए उप्यूक्त ह होता है इनका दूसरा कारिये लिपिट से मिलकर उसे कोलाइडल रूप प्रदान करना होता है और क्या कारी होता है इनका लिपिट से मिलकर क्या करते हैं यह उसको कोलाइडल फार्म देते हैं कैसी फार्म देते हैं कोलाइडल रूप उसको प्रदान करते हैं ठीक है भी क्या है भूकर द čтов द भी रूह आ keep up डिलो के लगानिक लोगे बिलू रुबन कर एक लिखर्ण सुन्न की द बिलो रूंहो और युट्रा स्ब्लस कोई ऊग्दान नहीं हो ते हैंdock डिяжक्सलट इंचन की प्रकर्या में कोई योकदान नहीं होता यह जो आपके पित्रंगां uniform इनका पाचन क्रिया में कोई काम नहीं होता है ठीक है बिलुरुबिन और आपका बिली वर्डेंड यह दो आपके क्या होते हैं पित्त रंगा होते हैं इनका कोई योगदान नहीं होता है दूसरा आपका दूसरा है आपका अगनाशया पैंक्रियाज यह पैंक्रियाटिक जू का सीक्रेशन करता है ठीक है किसका Pencreatic Juice से कहां से निकलता है एक यहाद को होता है इसके क्क्म पोजीशन क्या है संगल कर या किसके से मुलकर बना ओता है धिक़ए इसकी बात करते हैं कि यह हुआ कोा है कीमो ट्रिसजन कहड़ा आपका होता है प्ल्फ का होता है पैन्हेटिक खड़ा आपके पांच क्या है पांच अशाय को आपको से निकलते है अगनास है से निकले हुए वैंठक्रियाटिक जूस में यह आपके अब है जाते डीक तो इन सभी से मिलकर क्या के बनता है आपका पैंख्रीं किरियाटिक्ट जूस में आपके यह पांचų पाइजा चाहिद करतयों से होते हैं परयोंड शीमोंटनो जिटीट बूस्यही नोचन और आपका होता है थर्ड और तो आपका पैन्क्रीराटिक लाइग पेस ऑन्प्षोते पैन्क्रीटिक अमाइलेज्व आपके किसवाएस में पाएसार जूस में पाएसार या घगर है करें और का यह सिने स्टे निलाइट करें LAUGHTER यूस से व्हं राक न्युक्रे करें हैं। ấp एक्टीवेशन का काम करता है क्या करता है उन्पटी इन टेरो एक्टीवेशन का काम करेगा कौन दोट UP करेगा यहां पर एक्टिवेशन का काड़ी करेगा वालों क्या है आपका डिप्सी नोजन जो कि इनेक्टिव है अब आयसा हो जागा और यह ड़ाए कॉ만 से उपस्तिती में एंटेरो काईनेस टीक्च के उपस्तिती में रमंत हो जाता करें गंप तो यह क्या कर देगा chemotrypsin बना देगा chemotrypsin oxygen को chemotrypsin में convert कर देगा और यह भी अब आपका कैसा हो जागा active जो है हो जागा ठीक है यह सभी enzyme intestinal enzyme के साथ मिलकर digestion की प्रकरिया पूरी करते हैं कौन-कौन से chemotrypsin और आपका chemotrypsin यह सभी मिलकर क्या करते हैं intestinal enzyme के साथ मिलकर यानि कि आपके आथ के अंदर जो बिकर पाए जाते हैं आत्र के बिकर के साथ मिलकर क्या करते हैं यह digestion की प्रकरिया को पूरा करते हैं या तंपन्न करते हैं ठीक है हम बात कर लेते हैं antrieras थर्ड आपका है antrieras intestinal juice यह आतों में स्थित unicellular gland यानि की एक कोश की गरंतियों से निकलते हैं किससे निकलते हैं आपके antrieras एक कोश की गरंतियों से निकलते हैं जो की आपकी आतों में present होते हैं संगटन की अगर हम बात करें तो संगटन यानि की composition यह निम्न पदार्थों का बना होता है किसका बना होता है निम्न पदार्थों का बना होता है कौन intestinal juice यानि की आत्रिये रस क्या क्या होता है इसमें enterokinase होता है क्या होता है enterokinase यह यह को उत्पिरेरक है क्या है को ट्रिप्सिन में कनवर्ड कर देता है इसका काम क्या होता है जो आपका इनेक्टिब पैनक्रियाटिक सिक्रेशन होता है जैसे क्या होगा आपका ट्रिप्सिनोजन इसको किसमें के से निकला हुआ ये पेन क्रियांटिक से निकला हुआ ये क्या कर दे था है इसको क्या कर्दे था है। फो में बना देता है तो स्कुत करते विभिन्य ग्रंथियों को सिक्रेट क्लिया होता है इनका काम होता है उत्तेजित करना ठीक है और उनसे उत्तेजित जाएंगे तो वहां से कुछ न कुछ है आपका जो है सिक्रेशन होगा कि अधिक्रेशन और यह होते क्या है आपके सिक्रेटिंस आपके क्या होते हैं हार्मोन होते हैं ठीक है जिनका काम क्या होता है आपका गयंतियों को केवल उत्तेजित करना तीसरा कंपोजिशन कौन साइस का हुआ है कि अधिटेश क्या है आपका फ्रोटीन पाचकर होते हैं इनका क्या होता है प्रोटीन का पाचन करना किसका अधिक्र ऑर यह क्या करते हैं डाइसन के राड तो मोनों के कन नहीं है कुछ भी क्या है है अपका और मौनस यह क्या करता डवा करतें को अमीनले काहर और कौन करता है टी कि करते हैं प्रची स्ट अमिनो डर्मटी को ओंट करता है यहां संपूर डाइजिसन आपका होता है यहां कि आपका डाइजिशन पूरी तरह से कहां आहारनाल का बहवाग होता है क lacte complex जाता है इसलिए पहलें नाट के साथ उधर से आथ हैं कहां से उधर या asked अब पाचन के साथ में आते हैं ठीक है मुख पोसक तत्तों का पाचन करने में पाचन किसी में होता है तो सभी का पाचन आपका कहा होगा किसी में आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है पैंक्रियाज तथा इंटेश्टाइनल एंजम चाहें आपका आत जो फूड के साथ किसके साथ भोजन के साथ कहां से आते हैं उदर से आते हैं जो आपके बकाया बज्जे हुए पोसक्त होते हैं उनका पाचन अब अब आपका कहा होगा इंटेस्ट टैन में होगा ठीक है या आत में होगा और कंप्लीट आपका यहां पर पाचन हो जाता है जो आपका डाजेस्टेट फूड होता है वो इंगेस कर दिया जाता है यह तो था आज का आपका पाचन किसे कहते हैं अब हम पाचन किसे कहते हैं तो उमेंद करते हैं समझ में आया होगा मिलते हैं अगले वीडियों बने लिए अमार साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए थैंक यू